दी, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल बीटी spirituals पर। जैसे कि मैंने कहा था कि आप लोगों के लिए कुछ चैनल मैसेजेस हैं, तो ड्रीम में मुझे ये नज़र आया है इस वीक में कि आपके जो डीएम हैं या डीएफ हैं, ठीक है, उनके कार्मिक लेसन जो है अब समाप्त होने वाले हैं। एट एट पोर्टल के बाद उनके कार्मिक लेसन जो है कुछ लोगों के, जो जिन लोगों ने इनर वर्क किया है उनके कार्मिक लेसन समाप्त होने वाले हैं। ड्रीम में मैं ये देखी हूँ कि आपके डीएम आगे हैं, उसके पीछे कार्मिक है और उसके पीछे मतलब कहीं पर फायर लग रहा है। तो मुझे ये समझ में आया है कि कार्मिक लेसन जो है समाप्त होने वाले हैं, जो अभी कार्मिक सिचुएशन में है, ठीक है। और मुझे किसी के मतलब रियल फेस आपके सामने में आ सकते हैं, जो कार्मिक स्थिति है आपके लाइफ में किसी न किसी का जो रियल फेस है वो आपको नज़र आ सकता है। तो थोड़ा सा आप लोग पहले से ही इस चीज़ का ध्यान रखें और अपने इनर वर्क को और तेज़ी से करें और डिवाइन जी पर पूरी तरीके से ट्रस्ट रखिएगा, क्योंकि जो आपके सोलमेट हैं, जो आपके सोल फैमिली हैं, वो आप तक ज़रूर आएंगे। आ, जो भी जिनको हम मतलब ऐसा सोचते हैं कि ये मेरे सोलमेट हैं या ट्विन फ्लेम है, ऐसा नहीं होता। कभी-कभी कार्मिक को हम इस तरीके से समझ, समझ लेते हैं, ठीक है। तो ये सारी स्थिति बहुत ही साफ़ होने वाली है कुछ लोगों के लिए। ये भी मुझे चैनल मैसेज मिले हैं। अभी मैं मेडिटेशन में बैठी थी, जैसे कि आप सब जानते हैं श्री हनुमान जी चालीसा का पाठ में भी मैं मेडिटेशन करती हूँ पाठ करते हुए, तो मुझे ये सारे चैनल मैसेजेस अभी आए हैं। तो जिनसे भी रिजोनेट करे बिल्कुल लीजिएगा और अपने आप को बहुत पॉजिटिव रखिएगा। कुछ लोग ये सोचते हैं कि रीयूनियन, सबसे पहले आप डिवाइन जी के करीब जाइए, डिवाइन जी के शरण में जाइए, पूरी तरीके से आप उन पर ट्रस्ट कीजिए, अपने ऊपर वर्क कीजिए, इनर वर्क कीजिए। आपको रीयूनियन के बारे में सोचने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। जो आपके हैं, जो आपके वाकई में सोल कनेक्शन है, वो आप तक डिवाइन जी की ब्लेसिंग से ही आते हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं आप लोगों के लिए क्या एनर्जी है। आप जिनके बारे में भी सोच रहे हैं, ठीक है, वो कोई भी हो सकते हैं, वो आपके बारे में इस वक्त क्या सोच रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि वो आपके बारे में सोच रहे हैं कि आपको पिछले कुछ समय में आपके लिए उनको ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसे डोर ओपन्स हुए हैं आपके लिए, काफ़ी ज़्यादा अबंडेंस वो देख रहे हैं आपके अंदर। उनको ऐसा लग रहा है कि वो आपको देख रहे हैं, आप उनको देख रहे हैं, मतलब किसी भी।